हेलो दोस्तों, नमस्कार। न घंटों भिगोना, न दही, न सोडा, फिर भी क्रिस्पी करारा नाश्ता घंटों की जगह मिनटों में बनकर रेडी हो जाएगा। खाने में इतना स्वादिष्ट कि सभी इसे बार बार आपसे डिमांड करेंगे कि बस आप एक बार फिर से बना ही डालो और आप खुशी खुशी मिनटों में बनाकर सभी का दिल जीत लेंगी। जी हाँ, आज का नाश्ता बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है और बहुत ही कम समय में बस इंस्टेंट ये बनकर तैयार हो जाएगा। आप विश्वास भी नहीं कीजिएगा कि इतना जल्दी ये बनकर इतना स्वादिष्ट तैयार हो जाएगा। इसके लिए देखिए यहाँ धुली हुई मूंग की दाल लेंगे हम लोग, जो वो पीली वाली होती है ना, वही मूंग की दाल है। और यहाँ भी ये कच्चा चावल, वही चावल है जिसे हम डोसा वगैरह बनाते हैं या चावल दोपहर की चावल बनाते हैं। ये चावल एक कटोरी लिया है और ये धुली हुई मूंग की दाल इसे भी मैंने एक कटोरी लिया है, यानी कि दोनों की मात्रा हमने इक्वल रखा है, बराबर बराबर रखा है। अब यहाँ पर पानी को गर्म करेंगे, गुनगुना पानी से थोड़ा सा गर्म रहेगा पानी। और गर्म पानी को इसमें डालकर अच्छे से चार से पाँच पानी तक धो लेंगे। चार पाँच पानी तक धोइएगा तो इसका तो डस्ट और गंदा निकलेगा ही निकलेगा और हमारा ये जो दाल और चावल है ना, इसकी ऊपरी परत जो है वो मुलायम हो जाएगी, यानी कि जो सख्त रहता है ना, ये उसकी जगह पे मुलायम हो जाएगा। चार से पाँच बार धोने से क्या होगा कि ये सॉफ्ट पड़ जाएगा और जिससे कि हमको पीसना बहुत ही आसान हो जाएगा। अब हम इसे मिक्सी की जार में डाल देंगे इसी तरह से सारा के सारा पानी सहित। अब जितना हमने इसमें दाल डाला है ना, बस उतना ही इसमें पानी डालेंगे, यानी कि हम देखिए हमारा दाल इतना है, अब इसमें हम पानी डालेंगे जिससे कि हाफ इंची ये ऊपर आए। बहुत ज़्यादा पानी डालकर नहीं पीसना है, नहीं तो ये अच्छे से चिकना नहीं पीसेगा। तो इस बात का आप बिल्कुल हमेशा ख्याल रखिएगा, पानी हल्का ऊपर ही रखिएगा, यानी कि हाफ इंच रखिएगा, बस इतना ही पीस कर देखिए ये रेडी हो गया। कितना बढ़िया स्मूथ ये पीस गया है ना, एकदम चिकना, एकदम चिकना पिसा हुआ, बिल्कुल भी दरदरा नहीं है। देखिए देखने से ही लग रहा है ना। इसी तरह से हमें पीस कर इसको रख लेना है। ये देखिए कितना स्मूथ सा पीस गया है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी देखिए कितनी बढ़िया है, बहुत गाढ़ा नहीं है और बहुत पतला भी नहीं है। ये देखिए, तो हमें इसी तरह से पीस कर हम एक बर्तन में निकाल कर रख लेंगे। अब हमने मिक्सी की जार में थोड़ा सा पानी डालकर इसे भी धोकर रख लेंगे, वो साफ़ भी हो जाएगा और हमारा ये इसमें हल्का सा पानी की ज़रूरत थी तो वो पानी भी इसमें चला जाएगा। देखिए इस ये इसकी टेक्सचर देखिए कैसा है, ये पतला, बहुत अधिक पतला नहीं रखना है और बहुत अधिक गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो आप देख रहे हैं इसी तरह से हमें रखना है। ये देखिए कितना आराम से गिर रहा है ना, जैसे तेल गिरता है बस वैसे ही गिर रहा है, ऐसा ही चाहिए। अब बनाते हैं उसकी फिलिंग। यहाँ पर देखिए मैंने आलू ले रखा है, चार आलू है, मीडियम साइज़ का आलू को उबाल लिया है, मैश कर लिया है। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा प्याज, बारीक कटा हुआ बड़ा प्याज है, टमाटर है, इसका मैंने अंदर के जो गुद्दा है वो निकाल लिया था। और इसमें डालेंगे हरी मिर्च, थोड़ी सी अदरक, इसे भी क्रश कर लेंगे। अदरक को अच्छे से आप क्रश कर लीजिएगा या कटिंग करके भी डाल सकती हैं, जैसे आपको इजी लगे। थोड़ा सा धनिया पत्ता, स्वाद तो इससे अच्छा बढ़ के आता ही है, कलरफुल भी लगता है देखने में, बच्चे काफ़ी पसंद करते हैं। थोड़ा सा इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और जीरा का पाउडर। अब इन सभी को इसमें हमने डाल दिया है। अब डालेंगे इसमें कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा हम इसको चटपटा भी बनाना है। और इसमें अब डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। देखिए इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे।
अब मिक्स करके हम इसकी क्वांटिटी देख लेंगे और देखने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्का सा तेल, सरसों का तेल डालेंगे, इससे इसका स्वाद बहुत बढ़ के आएगा, तो आप ज़रूर डालिएगा। अब इसमें डाल देते हैं नमक, जितनी इसकी क्वांटिटी है उसी के अकॉर्डिंग, यानी कि स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। अब यहाँ पर डालेंगे चाट मसाला। चाट मसाला डालने से क्या होगा ना कि इसकी जो फीलिंग है वो बहुत चटपटा तैयार होगा। यदि आपके चाट मसाला नहीं है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा नींबू भी डाल सकती हैं। अब डालकर इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। तेल डालने से क्या होगा ना, बहुत स्वादिष्ट लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो आप तेल इसी तरह से डाल दीजिएगा और हमारा जो फिलिंग है वो तैयार हो गई। अब यहाँ पर देखिए मैं आपको एक टिप्स बताती हूँ। हमने जो पीसा था ना, यदि हम उसी समय बनाएंगे, यानी कि पीसेंगे और पीस कर तुरंत बर्तन में निकाल इस तरह से बनाएंगे, तो देखिए इस तरह का बनकर रेडी होगा। आप देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल भी जाली नहीं बना हुआ है। और आप इसी तरह से आप बनाइएगा। थोड़ा सा ये क्या होता है, आ, करारा होता है लेकिन थोड़ा सा खींचा खींचा टाइप का रहता है। अब यहाँ पर हम डालेंगे सरसों का तेल। मैंने यहाँ सर, मैं मैं सरसों का तेल यूज़ करती हूँ, इसलिए मैंने सरसों का तेल यहाँ पर लगा रखा है। आपको यदि रिफाइंड यूज़ करते हैं तो आप इसके ऊपर रिफाइंड हल्का हल्का सा लगा दीजिएगा, जिससे कि ये मुलायम हो जाए। अब देखिए आराम से निकल जाता है, इसको कुछ भी झंझट नहीं है, ये इसे कोई भी बना सकता है, ये इतना ईजिली निकल जाता है। देखिए देखिए इसका कलर और इसकी जो ये दिखाई दे रहा है ना, ये ऊपर ऊपर हल्का हल्का सा इस पर बबलिंग आया है, बहुत ज़्यादा बबलिंग नहीं आया हुआ है। तो मैं ये दिखाने के लिए कि आप तुरंत पीस कर तुरंत बनाइएगा तो देखिए आपका ये जो डोसा है वो इस तरह से तैयार होगा। इसलिए मैं यहाँ पर जानबूझकर आपको बनाने बनाकर मैंने दिखाया है कि आप जब भी इस तरह से पीसिएगा तो दो सॉरी दस मिनट के लिए उसे आप रख दीजिएगा। पीस कर आप दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दीजिएगा, जिससे कि उसमें अच्छा सा बबलिंग आ जाए, अच्छा सा उसमें बबल्स आ जाए, खमीर थोड़ा सा उठ जाए। क्योंकि हमने दही भी नहीं डाला है, सोडा भी नहीं डाला है, तो हमें थोड़ा सा दस मिनट तो रखना पड़ेगा ना। तो वो दस मिनट कैसे हो जाएगा, उसकी जगह पर हम कोई दूसरा काम कर लेंगे। ये जो हमने जो फिलिंग तैयार कर रखी है, ये फिलिंग तैयार करते करते दस से पंद्रह मिनट हो जाता है, तो आराम से इसको समय मिल जाता है इसमें बबल्स आने के लिए। तो देखिए इसमें बबल्स कम आया है, तो देखिए ये देखने में इस तरह से लग रहा है। अब मैं आपको इसी की जगह दूसरा भी दिखाऊंगी कि वो उसमें देखिए कैसा आता है। अब हमने अच्छा से धनिया, हरा चटनी, सॉस और फिलिंग डालकर इसको अच्छे से हमने बनाकर रख लिया है। अब देखिए अब यहाँ पर डालते हैं। यहाँ पर आंच जो है आप एकदम लो रखिएगा इसको बैटर को डालते समय। देखिए अब इसमें हल्का सा बबल्स आना शुरू हो गया है, ये देखिए दिख रहा है ना किनारे किनारे से बबल्स, ये देखिए बहुत ईजिली ये निकल जाता है। इसमें डाल, इसमें थोड़ा सा ऊपर से तेल डालेंगे जिससे कि अच्छा सा क्रिस्पी भी हो जाए और थोड़ा सा ये देखने में भी अच्छा लगता है। देखिए आराम से निकल जाता है। मैं आपको जब इसे पलटूंगी ना तो मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से तैयार होगा। देखिए हल्का हल्का इसमें बबल्स आ रहा है।
तो हमें ना मीठा सोडा डालने की ज़रूरत है, ना दही डालने की ज़रूरत है, ना आराम से आठ घंटा, दस घंटा इसको भिगो कर रखने की ज़रूरत है। जब आपका मन करे, जब आपको बच्चे कहें कि आप बस हमें डोसा बना कर खिला दो तो फटाफट आप गर्म पानी लीजिए, उसमें चना, उसमें दाल डालिए, चावल डालिए और धो डालिए, पीस डालिए, पीस कर आराम से इसको दस मिनट में बनाकर रेडी कर सकती हैं। अब हमने एक और आपको बनाकर दिखाया, अब ये भी बनाकर दिखाया, इसकी भी फीलिंग आपको जैसी इच्छा है वैसा तैयार इसमें डालकर इसको रेडी कर सकती हैं। ये देखिए, अब हमने इसमें सिर्फ आलू डाला है। कुछ बच्चे हैं जो चटनी पसंद करते हैं, सॉस पसंद करते हैं, कुछ बच्चे हैं जो नहीं पसंद करते हैं, तो आप किसी भी तरीके से बनाकर इसको रेडी कर सकती हैं। जैसे बच्चे घर में या बड़े जैसे भी डिमांड करें, आप उस तरह से बना लीजिए। अब ये देखिए, इसमें देखिएगा कितना बबल्स आएगा। इसको समय लग गया, इसको समय मिल गया है, हल्का सा बबलिंग इसमें आना शुरू हो गया है। तो ये देखिएगा, मैं आपको दिखाऊंगी, देखिए यहीं से दिख रहा है कि इसमें कितना बबल्स आना शुरू हो गया है, दिख रहा है ना, देखिए छेद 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 टाइप का दिख रहा है। तो ये सबसे अच्छा हमारा जो डोसा है वो बनकर रेडी हुआ है। तो जब भी आप इस तरह का बनाएं तो उसे दस मिनट के लिए ज़रूर रखें। आराम से किनारा जो है वो छोड़ने लगता है। देखिए बबल्स मैं दिखा रही हूँ, देखिए है ना कैसे बबल्स छूटने लगा। घंटों भिगोने की ज़रूरत नहीं है, इसको खमीर लाने की ज़रूरत नहीं है, आराम से ये रेडी हो जाता है। हल्का सा कलर आ जाए तो बस ये चारों तरफ से किनारा छोड़ देता है और आराम से इसको पलट दीजिए। अब देखिए ये हमारी डोसा, देखिए इसका कलर देखिए, और हमने जो पहले बनाया था उसका कलर देखिएगा, दोनों में अंतर आया है, है ना अंतर। तो ये आप खुद देख सकती हैं, समझ सकती हैं कि हम कब और कैसे बनाएं। समय समय पर भी अंतर आता है। हम किसी भी चीज़ को जल्दी बनाते हैं तो कुछ चीज़ें हमारी बहुत अच्छी बनती है, कुछ चीज़ों को यदि हम जल्दी ना बनाकर थोड़ा सा लेट कर देते हैं तो वो चीज़ हमारी बहुत अच्छी बनती है। ये देखिए कितना बढ़िया डोसा करारा करारा सा एकदम तैयार हमारा हो गया है। देखिए कितना करारा तैयार हुआ है। देखिए इस तरह से भी ये मुलायम भी बन सकता है, करारा भी बन सकता है, क्रिस्पी बन सकता है। आप जैसे इसको बनाना चाहें, आप बस फ्लेम को हाई और लो रखें, बस वैसे ही आपके लिए तैयार हो जाएगी। देखिए इतना करारा बना है कि जैसे मैंने इसे मोड़ा है बस वैसे ही मुड़ा हुआ है। देखिए पहला हमने बनाया था ना, देखिए उसका वो देखिए, और अभी जो हमने बनाया ये देखिए, दोनों में कितना अंतर है। तो यदि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो, मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हो, तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। देखिए मैंने सभी तरह से आपको बनाकर बता दिया। मेरी यही कोशिश रहती है कि जितनी मुझे जानकारी है मैं उतनी जानकारी आपको दे सकूं, जिससे कि आप जो हैं वो अच्छे से अच्छे अपने घर में अपनी रेसिपीज़ को बना सकें और अपने बच्चों को, अपने परिवार वालों को बनाकर खिला सकें, खुश भी रह सकें और दूसरे को भी खुश कर सकें। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बनाइएगा। बहुत आसानी से बहुत जल्दी ये बनकर रेडी हो जाता है, क्रिस्पी भी बनता है, सॉफ्ट भी बनता है। आप जैसा बनाना चाहें आप वैसा इसको बना सकते हैं। एक बार फिर से वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और मेरे वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।